नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली तक, मैं हूं आपके साथ अनुराधा तंवर। दिल्ली की aam aadmi party ने rajyasabha चुनावों के लिए अपनी पार्टी के 3 नेताओं को नामित किया है। इन 3 नेताओं में शामिल हैं 2 ऐसे नेता जो पहले से ही rajyasabha के सांसद हैं पार्टी की ओर से, लेकिन तीसरा नाम जो है वो नाम नया नाम है और एक rajyasabha सांसद हैं aam aadmi party के जिनका पत्ता इस बार कट गया है और उन्हीं की जगह एक नई एंट्री हो रही है। तो किसका पत्ता कटा है तो उसका जवाब हम आपको दे देते हैं। पत्ता कटा है sushil gupta का। aam aadmi party के rajyasabha सांसद हैं sushil gupta और इस बार पार्टी ने sushil gupta की जगह दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष, हालांकि अब उन्होंने अपने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है, swati maliwal को नॉमिनेट किया है। तो ग्राफिक्स के जरिए थोड़ा सा आपको समझा देते हैं कि इस बार किस तरीके से aam aadmi party ने rajyasabha चुनावों के लिए अपने नेताओं को नॉमिनेट किया है, किन किन को किया है, किसका पत्ता कटा है और पत्ता कटने की वजह क्या है। 19 जनवरी को rajyasabha चुनाव के लिए दिल्ली की 3 सीटों के लिए aam aadmi party ने अपने 3 नेताओं को नामित किया है। इस बार rajyasabha के लिए जेल में बंद aam aadmi party के सांसद sanjay singh, सांसद एनडी गुप्ता और swati maliwal को नामित किया है। swati maliwal को aam aadmi party ने rajyasabha सांसद sushil gupta की जगह नामित किया है। sushil gupta का नाम कटने के पीछे आगामी हरियाणा विधानसभा चुनाव वजह बताया जा रहा है। बता दें कि sushil gupta पार्टी के हरियाणा में प्रभारी हैं और उन्होंने खुद कहा है कि वो चुनावों में अपनी ताकत झोंकना चाहते हैं, इसलिए उन्हें दोबारा नामित ना किया जाए। तो aam aadmi party की ओर से इस बार rajyasabha सांसद sushil gupta की जगह पर swati maliwal को नॉमिनेट किया है rajyasabha चुनावों के लिए। swati maliwal दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष रही हैं और कई बार उन्होंने अपनी आवाज को बड़ी ही मुखरता से उठाया है। नेशनल स्तर पर उन्होंने सुर्खियां बटोरी हैं। लेकिन आपको बता दें, वहीं अगर sushil gupta की बात की जाए तो sushil gupta को लेकर ये कहा जा रहा है कि उन्होंने खुद ये कहा कि अब हरियाणा में विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं और ऐसे में वो वहां पर ध्यान देना चाहते हैं, इसलिए एडिशनल और कोई जिम्मेदारी से अभी फिलहाल उन्हें दूर रखा जाए। और यही वजह है कि sushil gupta की जगह पर अब पार्टी ने एक नए चेहरे को rajyasabha भेजने की तैयारी की है, जिसके लिए swati maliwal का चयन हुआ है। अब आने वाले समय में वो आपको नामांकन भरती हुई भी दिखाई देंगी, नामांकन फॉर्म भरती हुई दिखाई देंगी। 9 जनवरी आखिरी तारीख है rajyasabha चुनावों के लिए नामांकन का, उससे पहले नामांकन भरना है। वहीं swati maliwal ने दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है और उसके बाद उन्होंने क्या कहा वो सुनिए।
दिल्ली महिला आयोग ने पिछले 8 सालों में शानदार काम किया है। हमने 1,70,000 कंप्लेंट्स के ऊपर डायरेक्टली काम करा है। 500 से ज्यादा सुझाव हमने केंद्र सरकार और राज्य सरकार और दिल्ली पुलिस को हमने भेजे हैं। 60,000 सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर्स की हमने काउंसलिंग करी है और उनको 2 लाख कोर्ट केसेस में उनकी हियरिंग्स में हमने मदद करी है। 8,000 से ज्यादा विक्टिम कॉम्पनसेशंस हम लोगों ने सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर्स के बिहाफ पे डिफरेंट कोर्ट्स में मूव करी है और लड़कियों को रिलीफ दिलवाया है। इसी तरीके से 41 लाख कॉल्स हम लोगों ने अपनी 181 विमेन्स हेल्पलाइन पे रिसीव करी हैं। 2.5 लाख से ज्यादा ग्राउंड पे हमारी विजिट्स हुई हैं और 2 लाख से ज्यादा कंप्लेंट्स हमारी महिला पंचायत सेंटर्स ने, जो कि दिल्ली महिला आयोग के ग्राउंड पे ऑफिसेज हैं, वहां पे भी हम लोगों ने रिसीव करी है। तो दिल्ली महिला आयोग ने बहुत बड़े बड़े काम करे, हम डरे नहीं, हम झुके नहीं और हमने बहुत जरूरी सवाल इस सिस्टम से पूछे और उसका नतीजा ये है कि आज दिल्ली महिला आयोग ना सिर्फ इस पूरे दिल्ली में, पूरे देश में, बल्कि विश्व में अपने काम के लिए जाना जाता है।
किस तरीके के केसेस पिछले 8 साल में ज्यादा देखने को मिले कि उनका नंबर्स ज्यादा थे, चाहे वो डोमेस्टिक वायलेंस हो, सेक्सुअल हरासमेंट हो?
जी, सबसे ज्यादा केसेस तो डोमेस्टिक वायलेंस के हैं और उनमें भी कुछ केसेस, और बहुत बड़ा नंबर है, बहुत ही ज्यादा डराने वाले हैं। लड़कियों को अभी भी इस देश में जला दिया जाता है। हमने कितने डाउरी डेथ के केसेस हैंडल करे हैं जिसमें मैं अस्पताल पहुंची हूं, लड़की पूरी तरीके से जली हुई है और वो सिर्फ एक मांग कर रही है इस सिस्टम से कि मुझे न्याय चाहिए। तो ऐसे बहुत केसेस देखे हैं, सेक्सुअल असॉल्ट और रेप के अनगिनत केसेस देखे हैं। 8 महीने की बच्ची, 85 साल की महिला, 90 साल की महिला, इन सब के रेप केसेस हम लोगों ने हैंडल करे हैं, इनकी मदद करी है। पर उनका दर्द भी हमारा दर्द बना हुआ है। वो जितने दर्द में है, मैं ये मानती हूँ कि महिला आयोग में जो भी काम कर रहा है, मैं और मेरी पूरी टीम वही दर्द महसूस कर रही है।
चेयरपर्सन होने के नाते कुछ सुझाव ऐसे कि किस तरीके से इन केसेस को टैकल किया, कैसे कैसे आगे लेके जा सकते हैं कि इन चीजों को रोका जा सके?
जी, मैं ये मानती हूँ कि जब तक इस देश में लोगों को डर नहीं लगेगा तब तक अपराध नहीं रुकेंगे। मेरी सिर्फ यही मांग रही है और मैंने बहुत कोशिश करी कि ये मांग पूरी करी जाए, लेकिन अभी तक पूरी नहीं हुई। मैं ये मानती हूँ कि केंद्र सरकार को एक हाई लेवल कमेटी बनाने की जरूरत है जिसको अमित शाह जी चेयर करें, जिसमें मुख्यमंत्री हों, जिसमें एलजी साहब हों, पुलिस कमिश्नर हो, दिल्ली महिला आयोग हो, और हमें महीने में एक बार तो मिलना चाहिए। अंजलि का केस हुआ, साक्षी का केस हुआ, श्रद्धा का केस हुआ, ऐसे अनगिनत केसेस हुए हैं दिल्ली में, देश की राजधानी में ही।
लेकिन कोई मीटिंग ही नहीं होती। तो जब तक एक कोऑर्डिनेटेड तरीके से हम इस बहुत बड़े क्राइम को टैकल नहीं करेंगे तब तक मैं नहीं मानती। मेरे को ये लगता है हर हाल में सजाएं हो, तुरंत सजाएं हो, और उसके लिए एक प्रोसेस सेटअप करना पड़ेगा। पुलिस के संसाधन बढ़ाइए, पुलिस की जवाबदेही तय कीजिए, फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बढ़ाइए, फोरेंसिक्स लैब को स्ट्रेंथन कीजिए। ये सब करेंगे तब जाके हमारा देश सही मायने में आगे बढ़ेगा।
एक आखिरी सवाल, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा था कि एफआईआर फाइल करने में महिलाओं को बहुत दिक्कत आती है, जिसमें डीसीडब्ल्यू ने काफी मदद की।
जी, मैं मानती हूं। और दिल्ली महिला आयोग, सबसे बड़ा सवाल तो यही उठता है कि जरूरत क्या है दिल्ली महिला आयोग की। दिल्ली महिला आयोग की जरूरत इसीलिए है क्योंकि कहीं ना कहीं बाकी अथॉरिटीज फेल होती हैं महिलाओं और बच्चियों को बचाने में। अगर 1,70,000 कंप्लेंट्स दिल्ली महिला आयोग में 8 साल में आई हैं तो वो वही महिलाएं हैं जो पुलिस की फंक्शनिंग से कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा त्रस्त हैं। तो दिल्ली महिला आयोग ने 30,000 FIRs registration में मदद करी है। और मैं ऐसा बहुत केसेस देखती हूँ जिसमें दिल्ली पुलिस ने एक्शन नहीं करा, या देश में भर से केसेस आते हैं, देश में और भी अलग अलग स्टेट्स की पुलिस ने एक्शन नहीं करा, और दिल्ली महिला आयोग के नोटिस के बाद FIR भी दर्ज होती है, अरेस्ट भी होता है। तो मैं ये मानती हूँ कि सिस्टम में बहुत अच्छे भी लोग हैं, सिस्टम में बहुत बुरे भी लोग हैं। जरूरत यह है कि जवाबदेही तय हो। अगर जवाबदेही तय हो जाती है पुलिस की स्पेशली, तो बहुत कुछ बदल जाएगा, क्राइम रुक जाएगा।
Thank you.
तो swati maliwal एक लंबे वक्त तक दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष रहीं, अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया है, नॉमिनेशन फाइल करना है अब उनको rajyasabha चुनावों के लिए। जब इस्तीफा दिया दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष पद से, उसके बाद थोड़ी वो भावुक हुई, उनकी टीम भी भावुक होती हुई यहाँ पर नजर आई। लेकिन अब फिलहाल 19 जनवरी को rajyasabha के चुनाव होने जा रहे हैं और यही माना जा रहा है कि aam aadmi party के जो तीनों कैंडिडेट हैं वो आराम से चुन लिए जाएंगे, क्योंकि दिल्ली के अंदर अगर बात की जाए तो 70 विधानसभा सीटें हैं और इन 70 विधानसभा सीटों में से 62 पर aam aadmi party का कब्जा है। और जिस तरीके से दिल्ली की बात करें तो यहाँ पर aam aadmi party के लिए ज्यादा मुश्किलें दिखाई नहीं देती हैं। तो ऐसे में माना जा रहा है कि aam aadmi party की ओर से एक बार फिर आपको rajyasabha के भीतर sanjay singh नजर आएंगे। हालांकि इस वक्त वो जेल में बंद है, शराब घोटाले मामले में वो गिरफ्तार हुए थे और उसके बाद से वो लगातार जेल में बंद हैं। और दूसरी अगर बात की जाए कैंडिडेट की तो वो एनडी गुप्ता हैं और तीसरा चेहरा अब आपको दिखाई देगा swati maliwal का। दिल्ली से जुड़ी हुई तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए दिल्ली तक।